दोस्तो बॉलिवुट की मशूर एक्ट्रेस आलिया भट काफी लंबे समय से अपनी फिल्म गंगु बाई काठिया वाड़ी को लेकर सुर्खियों में बनी हुई हैं अब वहीं फैंस के इंतिजार को खत्म करते हुए फिल्म मेकर्स ने इस फिल्म का ट्रेलर आउट कर दिया है ट्रेलर की बात करें तो इसकी शुरुवात गंगो बाई काठिया वाड़े की एक दमधार इंटरड़क्शन से शुरू होती है और वहीं सेंटरी होती है फिल्म की हिरोईन आलिया भट की कार से निकलती आलिया के लिए बाहर लोगों का हुजों मुर्दापात के नारे लगाता दिखाई दे रहा है और उस भिल्ड को रोकने के लिए गिंते के कुछ पुलिस वाले वहां मौजूद है स्टेज पर भाशन देना हूँ या सिक्स वरकर के लिए हक मंगना या फिर उनके बच्चों की सिक्षा के लिए आवाज उठाना हूँ या उनके लिए घर बनवाना आलिया भट यानी गंगूबाई उसे करते दिखाई दे रही है वह एक्टर अज़े देवगन इस फिल्म में स्पेशल कैम्यो करते दिखेंगे ट्रेलर में उनकी एंट्री बहुत ही धमाकेदार है जिस पर फैंस तालिया बजाने से खुद को रोक नहीं पा रहे ट्रेलर में एक्टर विजे राज गंगूबाई के सामने विलन रजिया बाई के रोल में दिखाई दे रहे हैं फिल्म में रजिया और गंगू के बीच कमाठी पूरा के मैडम बनने का यानि वहीं के मालकिन बनने की लडाई दिखाई जाएगी फिल्म गंगुबाई काठिया वाड़ी अधारित हुसैन ज्यादे की किताब माफिया क्वेंड आफ मुंबई पर और ये फिल्म आपको बड़े परदे पर 25 परवरी को देखने को मिलेगी यानि OTT पर नहीं थियर्टर में हमारे हिसाब से तो गंगुबाई बॉक्स आफिस पर कमाल करने वाली है अब आपकी इस फिल्म को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं फिल्हाल के लिए इतना ही ऐसे ही फिल्म और ट्रेलर के रिव्यू के लिए देखते रहे ही मिडिया दरपार इंटर निवाद